Hello Everyone, आज है 13th माई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उर्जा ग्लोबल के बारे में देखें उर्जा ग्लोबल पिछले दो दिनों से अगर हम देखें तो लगाता 20-20% की तेज़े दिखा रहा था लेकिन आज यहां पर गिरावट देखने को मिली है और हला कि यह एक्सपेक्टेड था ठीक है और अगर आप चैनल को रेगिलर फॉलो कर रहे हो तो कल भी मैंने इसके उपर वीडियो बनाया था जहां पर मैंने कहा था कि देखो गिरावट बहुत जल्दी पॉसिबल यहां पर हो सकती है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस है जो आपको काफी साथा हल्प करेंगे तो उर्जा ग्लोबल आज तकरीबन 7% के गिरावट दिखा रहा है पिछले के महिने में अगर हम देखे तो रॉकेट के तरह भागा है अभी भी तकरीबन 54% का ग्रोथ जरूर है तेजी बनी थी लगा था दो दिन से ये 20-20% के तेजी दिखा रहा था आज यहां पर ऐलन मस्क वाले टेसला नहीं है तेसला पावर इंडिया के साथ इनका डील हुआ है यहां पर फिच सम इन्वेस्टरमिश्टू के उस आ टेसला तो अगें जो इलान मस्क वाले टेसला है इससे इनका कोई लेना देना नहीं है उर्जा आन जून एट से एड़ साइंड Global Headquarter in US तो यह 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 में इनका मुनलब US कंपनी है और देखो अगें मैं कहे दू यह जो Tesla Power Company है यह भी कोई छोटी मूटी कंपनी नहीं है ठीक है यह भी काफी बड़ी कंपनी है तो कही न कहीं जो deal हुई है वो एक positive note है ऐसा नहीं कि जो तीजी अभी भी है, देखो मैं मानता नहीं हूँ कि दुबारा यह अपने previous price पे जाएगा जो कि साड़े साथ 8 रुपे का था, वहाँ पर नहीं जाएगा यह, कहीं न कहीं यह 10 रुपे की range में अटिकेगा, और बाद में फिर से एक support बनाने के वहाँ पर कोशिश करेगा, तो कहीं न कहीं कि जो खबर है, इनकी जो टेसला के साथ जो डील हुई है, टेसला पावर यूए से बले ही इसका इलॉन मस्क से कोई लिना दिना नहीं है, लेकिन कमपनी की global presence है, इससे आप इनकार नहीं कर सकते हैं, global presence है इनकी और काफी बड़े बड़े कमपनियों के साथ इनके contracts भी है, तो जो news है, वो positive है, ठीक है, लेकिन जो Elon Musk के नाम से जो चल गया था, वो उतनी जाद नहीं है यहाँ पर, अगर हम बात करने जाए, तो company को लेकर अगर हम देखेंगे, तो investor misinterpreted this deal with the real Tesla, ठीक है, जिसके चलते अगर हम देखें, तो बहुत बड़ी तीजी हमे दो दिन में यहाँ पर देखने को मिली थी, अगर पहले यह होता कि इलॉनमस वाली नहीं है, तो शायद तीजी तो आती थे, तीजी आती, लेकिने 20-20% वाली नहीं आती, हो सकता है कि तीजी 5-6%, 7-8% कि आपको देखने को मिल जाती, तीजी ज़रूर आती, इस ख़बर से कि खबर positive है, अगर हम बात करें उर्जा ग्लोबल की, तो या उर्जा ग्लोबल करती क्या है company, अगर आप पहले उर्जा ग्लोबल को track करते हो, तो पहले company बहुत कुछ करती थी, बहुत सारी चीज़ों में थी, solar की बात करो, हम home lighting, मतलब lighting वगेरा की बात करो, water heater वगेरा की बहुत कुछ करती थी, लेकिन अभी इनकी website पर हम चलते हैं, तो company का majorly दो है, electric vehicles of batteries, जिसमें e-rickshaw battery की हम बात कर ले, या फिर two wheelers battery की अगर हम बात कर ले, यहां पर electric vehicles में भी वही है, इनके खुद के bikes वगेरा है, ज़रूर लेकिन फिर भी उतने जादा चलेंगे नहीं, यह मैं पहले ही बोल रहा हूँ, मुझे दा कि जो battery वाला काम है उनका, यहां पर साथ potential निकल कर आ सकता है, चाहिए वो e-rickshaw वाले battery की अगर हम बात करने जाए, या फिर बाकी bike वागेरा की बात करने जाए, वहां पर potential हो सकता है, लेकिन जो अपनी electric bike ये लोग निकाल रहे हैं, तो मुझे लगता नहीं, क्योंकि जादा future है इसका, मुझे दा कि आने वरे दोर में लोग जादा branded company की तरफ जाना पसंद करेंगे, चाहे वो tvs की अगर हम बात करें, या फिर बजाज की हम बात करें, लोग वहां पे जाना पसंद करेंगे, अभी ola definitely चल रहा है वो, तो व बहुत कम है यह, बहुत कम है, इनका dealer ने ट्रुक भी, और जहां तक company के बारे में अगर हम बात करने जाए, उर्जा ग्लोबल में, तो इनका जो P ratio है, वो काफी हाई है, काफी हाई है यह, और मेरे हिसाब से, इवन कल भी मैंने इसके उपर बात करेंगे थी कि बहुत हाई ह यह, कहीं न कहीं, यह justify नहीं है, company के numbers अगर आप देखो तो से किसा add up भी नहीं है, मैंने पूरे आपको quarterly result पी समझाये थे, market के अब मुश्किल से 710 करोड के आसपास का देखने को मिल रहा है, इनके numbers अगर आप देखो, जहां company पहले 40-50 करोड का revenue कर थी, quarterly आज वो घटके 9 से 10 करोड का हो चुका है, लेकिन मुझा अगर यहां से बढ़ना चाहिए, बढ़ना चाहिए इनका revenue, क्योंकि पहले company के कई सारे businesses थे, मतलब कई सारी product थी company की, अभी company अपने product size कम कर दी है, और उनी product पर focus करें, जहां पर margin जाता है, तो यहीं वज़े कि पहले 40-50 करोड के revenue revenue में भी इनका जो profit था, वो कुछ था नहीं, लाखों में था, मतलब 22-20 लाख ऐसा ही था, और अभी क्या है कि company धीरे-धीरे अपना profit बढ़ा रही है, जो कि अभी भी 60 लाग के आसपस, अला कि last quarter में काफी कम था, सिर्फ 9 लाग का ही profit हुआ था इने, और अगर आप देखो यह क्या था कि बढ़िया, 165 क्रोड का revenue में भी इनका जो profit था, वो मुश्किल से था, एक करोड 12 लाग का, अभी भले ही 40 लाग का आसपास का इनका revenue है, 40 क्रोड के आसपास का revenue है, लेकिन profit उसे ज्यादा है, 1.5 क्रोड के आसपास है, मुझा प्रोफिट वाइस ग्रो हो रह है, 31.97% की holding थी, 30.45 पर आगए, 31.18 पर आगए, अभी 28.65, तो काफी बड़ी quantity promoter नहीं यहाँ पर बेची है, और खरीद रहे है, retail investor, 68 से 71.34 पर आगए, यहाँ पर, 0.01% की holding यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, जातर जो quantity है, वो उसी public और promoter ही है, यहाँ पर, बड़े-ब बुरी नहीं है, उर्जा ग्लोबल, लेकिन जो तीजी आई थी, 50% की आई है, अब थोड़ा सा correction देखने को मिल सकता हो सकता है, कि यह 10 रुपए के करीब चला जाए, लेकिन वापस यह कुछ टाइम के लिए वहाँ पर रहेगा, और फिर घूमना शुरू करेगा, और फिर वापस उपर जादा भी यह नजर आ सकता है, आपको उर्जा ग्लोबल का share, तो देखे, जो खबर आई थी, अगें, वो इलॉन मस्क वाली होती है, तो बहुत तीजी आती, लेकिन वैसा है नहीं, लेकिन फिर भी टेसला पावर के अगर हम बात किया, तो काफी बड़ी कंप होता है, नमबर्स में एड़ अप होता हुई है, जून क्वार्टर से मुझे को जादा उम्मीद नहीं है, यहाँ पर, मैं एक्चुली में देखना चाहूँगा, इनके सब्टेंबर और डिसम्बर क्वार्टर के नमबर को, अगर वहाँ पर चीज़ें बदलती हुई नजर करी है, कुछ टाइम के लिए, क्योंकि जैसे ही, आप देखिए कि बहुत कम टाइम में, जब 60-70% की तीज़ी आ जाते है, दो तिन दिनों में, तो कहीं न कहीं फिर टाइम लगते है, सो कुल ओफ होने में, और कहीं न कहीं में मान के चलाओं कि थोड़ा बहुत और करेशन यहां पर बनेगा, तो एक टाइम पर आएगा, जहां पर वो सडल होने के कोशिश करेगा, और वो जो रेंज होगा, वो देस रुपए के आसपास का हो सकता है, पिछले एक साल कि अगर हम बात करने जाए, तो ऐसे तीजी बीच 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 है, काफी बड़ी देखने बीच में, शेर 33 रुपए तक चला गया था, उसके बाद गिरावट देखने को मिली जरूर है, और अभी इस बार भी मुझे था कि थोड़ा बहुत बाउंस बाइक दिखाने के बाद थोड़ा सा कूल आफ होकर, फिर वहां पर रफ्तार पकरने के कोशिश उसके बाद टेसला वाली, अगेन इलों मस्क की कंपनी वो नहीं है, जो कि मेरे एसाब से एक पॉसिटिव चीज है, नेगेटिव चीज नहीं है, लेकिन फिर भी जो तीजी आई है, जो कि अनेक्सपेक्टेड थी, इतनी बड़ी तीजी इस कंपनी को लेकर, जो आई जरूर है, जो कि थोड़ा बहुत कूल ओफ आएगा, अगर देखा जाए, तो इस खबर के चलते हैं, जो तीजी एक्सपेक्टेड है, वो 20-22 पर्सन की तीजी एक्सपेक्टेड है, 60-70 पर्सन की नहीं, इसके अलावा, एनलिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तमाल कर रहा हूं, में डेली स्ट्रॉंग पैनी स्टॉक को भी ढूंड सकते हैं, डेट फ्री कंपनी को भी आप आराम से ढूंड सकते हैं, इसके राज़ बड़े-बड़े इन्वेस्टर से वो क्या खरीद रहे हैं, वो भी आप चेक आउट कर सकते हैं, उनका पूरा पूर्टफोलियो आप कर सकते हैं कि किस प्राइस पर कितने शेर्ट इन्होंने खरीदे हैं क्या परसंटेज ओफ होल्डिंग है उनके पास सब कुछ चेक आउट कर सकते हैं वीडियो को यहीं पेंड करूँगा पसंद है हो तो लाइक रोश्राइब करें चाहां बगरा पहली बारे तो प्रीज सब् प्रीद करें थाट व्राइस प्राइस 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 होल्डियो के फ्राइस पर्से घर्ताड़ कर चेक जकले अबस्दी व्रताओ धूट्य।